Bramhandiy Shaktiya में आपका स्वागत है। एक दिवसीय भूत साधना या फिर प्रत्यक्ष भूत सिद्धि जैसी साधनाएं गुरु के सानिध्य में करनी चाहिए। इस तरह की साधना को गुरु से ग्रहण कर आप घर पर भी कर सकते हैं। अदृश्य शक्तियों के बारे में कई शास्त्रों में उल्लेख मिलता है कि आत्माएं दो तरह की होती हैं, एक तो अच्छा और दूसरी बुरी। ये आत्माएं जिस किसी पर प्रसन्न हो जाए या उन्हें कोई अपने वश में कर लें तो वे उनकी हर मनोकामना तत्काल पूरी कर देती है। तंत्र शास्त्र के अनुसार कुछ तांत्रिक प्रयोग करके आत्माओं से संपर्क किया जा सकता है। तंत्र शास्त्र काली विद्या में पारंगत लोग जैसे सिद्ध योगी, अघोरी, तांत्रिक आदि जो कठोर कठिन साधना करके ऐसा कुछ करने में सक्षम हो पाते हैं। तंत्र के जानकार कहते हैं कि आत्माएं दो तरह की होती है और दो तरीके से उनके संपर्क हो पाता है। एक तो विशेष मंत्रों की घोर साधना करके या फिर कुछ आत्माएं स्वयं ही किसी से संपर्क कर लें। कुछ आत्माएं बहुत अच्छी होती जो बिना कहे भी किसी नेक इंसान की मदद करते रहती है। वहीं बुरी आत्माओं को वश में करके उनसे अच्छे और बुरे कार्य करवाए जा सकते हैं। प्रत्यक्ष भूत सिद्धि घर बैठकर की जाने वाली 21 दिवसीय आसान साधना। अगर आप प्रत्यक्ष भूत सिद्धि साधना कर रहे हैं तो ध्यान रखें कि ये साधना सिर्फ और सिर्फ गुरु के निर्देश में ही करनी चाहिए। ऐसी साधना करनी नहीं चाहिए। यहाँ शेयर की जाने वाली साधना निखिल मासिक पत्रिका से ली हुई है, इसलिए हम इस बात की पुष्टि नहीं करते हैं कि ये साधना आपके लिए काम करेगी या नहीं। सिर्फ जानकारी के लिए हम यहाँ पर बिना किसी बदलाव के शेयर कर रहे हैं। प्रत्यक्ष भूत सिद्धि। कुछ साधनाएं कभी-कभी अनायास ही हाथ लग जाती हैं और जब उन्हें कसौटी पर कस कर देखते हैं तो वे परीक्षण में पूर्णतः सफल उतरती हैं तथा कम से कम समय में जब वे पूरी सफलता देती हैं तो मन उस साधना को ज्यादा से ज्यादा साधकों को देने की इच्छा रखता है। प्रेत सिद्धि मंत्र साधना यानी प्रत्यक्ष भूत सिद्धि भी अचानक ही पिछले दिनों मुझे गंगोत्री यात्रा के अवसर पर एक योगी से प्राप्त हुई, पर जब मैंने गुरुदेव से इस संबंध में निवेदन किया तो उन्होंने घर पर ही बैठकर साधना संपन्न करने की आज्ञा दी। उस योगी के निर्देशानुसार मैंने साधना संपन्न की तो 21वें दिन ही प्रत्यक्ष चमत्कार देखकर आश्चर्यचकित हो गया। मनुष्य के अलावा अन्य योनियों का अस्तित्व भी संसार में विद्यमान है। बुद्धि की अनिवार्यता से ग्रस्त होकर भले ही मुट्ठी भर लोग सत्य को अनदेखा करें, परंतु इससे सत्य छुप नहीं सकता। भूत योनि भी ऐसी ही एक प्रामाणिक योनि है जिनका अपना संसार है, अपनी विचारधारा और मर्यादा है तथा उनकी स्वयं की कार्य करने की शैली है।
मनुष्य जीवन में भी कुछ मालिक ऐसे होते हैं जिन्होंने धन रूपी साधना संपन्न की हुई होती है। वे व्यक्तियों को अपना सेवक बनाकर रख सकते हैं और उससे मनोवांछित कार्य संपन्न करवाते हैं। इन सेवकों से घर की सफाई कराना, भोजन पकाना, शरीर की मालिश कराना, व्यापार में सहायता लेना, किसी वस्तु को एक जगह से दूसरी जगह भेजना, मंगवाना आदि कार्य संपन्न होते हैं और वे बिना कुछ अवज्ञा किए उस कार्य को संपादित करते हैं। ठीक इसी प्रकार भूत योनि भी सेवक की तरह होती है, जिसे मंत्र से आबद्ध करने पर वह वश में रहता है और जो भी आज्ञा देते हैं वह कार्य संपन्न करता है। मनुष्य और भूत में अंतर। मनुष्य में कई विशेषताओं के साथ दो न्यूनताएं भी हैं। एक तो वह गुरुत्वाकर्षण शक्ति से आबद्ध है, इसीलिए जमीन से ज्यादा ऊपर नहीं उठ पाता। दूसरे वह पंचभूतात्मक जल, अग्नि, वायु, आकाश और पृथ्वी संपन्न होने के कारण ठोस होता है, सबको दिखाई देता है और पृथ्वी तत्व प्रधान होने के कारण वायुवेग से शून्य पथ द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं जा सकता। इसके विपरीत भूत में न तो गुरुत्वाकर्षण होता है और न पृथ्वी तत्व प्रधान ही। इस वजह से वह अदृश्य रहकर कार्य कर सकता है। डॉट वह कुछ ही सेकेंडों में वायुवेग से एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा सकता है और कार्य संपादित कर कुछ ही क्षणों में वापस आ सकता है। मेरा अनुभव यह हुआ कि अपने घर में यह साधना नहीं की जाती है और मात्र 21 दिनों में ही भूत वश में कर कार्य संपादित करवा सकते हैं। प्रत्यक्ष भूत सिद्धि को वर्ष में कभी भी शुक्रवार से प्रारंभ किया जा सकता है। डॉट प्रेत सिद्धि मंत्र और साधना विधि शुक्रवार की रात्रि को घर के किसी एकांत कमरे में, ऐसा कमरा जिसमें 21 दिनों तक आपके अलावा दूसरा कोई न जा सके, काला आसन बिछाकर काली धोती पहनकर दक्षिण दिशा की ओर मुंह कर बैठें और सामने तेल का दीपक लगा लें। दीपक में किसी भी प्रकार का तेल प्रयोग में लाया जा सकता है। सामने मिट्टी के एक पात्र में काजल से उंगली द्वारा महाभूताय नमः लिखें और उस पर भूत डामर यंत्र रख दें। फिर हाथ जोड़कर निवेदन करें कि मैं प्रत्यक्ष भूत सिद्धि प्रयोग कर रहा हूँ, मुझे भूत सिद्ध हो जो जीवन भर मेरे वशवर्ती रहे और आज्ञानुसार कार्य संपन्न करे। फिर यक्ष निर्वाण तंत्र से सिद्ध हकीक माला से नित्य ग्यारह माला मंत्र जप करें, तेल का अखंड दीपक जलता रहे। इस प्रकार बिना नागा 21 दिन तक साधना करें। 21वें दिन निश्चय ही सौम्य स्वरूप में भूत प्रस्तुत होगा और स्वयं कहेगा कि मैं काली का गण हूँ और आपके वशवर्ती हूँ, मेरा नाम लेकर पुकारेंगे तब मैं हाजिर होऊंगा और आप जो भी आज्ञा देंगे उसे पूरा करूंगा। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर। धन्यवाद।